हलो वेलकम टू CIT एजुकेशन ऑनलाइन एक्जाम्स पोर्टल मैं हूँ सिवांगी चौवे मैं आपको एक ऐसे एजी टेक्नलोजी के बारे में बताने जा रहे हूँ जिसके तुरू आप किसी भी कोस का अपनी क्लास में बैठे बैठे ऑनलाइन एक्जाम्स दे सकते हैं और स CIT education.in login करना होगा एक्जाम्स देने के लिए आपको थ्री स्टेप से जाना रहेगा फर्स्ट तो आपको यूजर निम डाल करके इसे login करना है उसके बाद manage में जाएंगे manage students इसमें जिस student का exam देना है उसका data add करना होगा student नाम जिस students का exam देना है उसका नाम एड़ करना रहेगा data बहुत दालेंगे address डालेंगे वे हिंगे आपकोन आपको हमें इस में जानी दालेंगे और इसमें लिए और को यूजर नाम जाना रहेगा आए नागे साम्ड Зाहना ना इसमें एक चीज़ याद रखना है कि जिसमें रेट कलर का स्टार लगा हुआ है वो नेसेसरी है उसको आपको फील करना ही होगा कॉंटिक्ट नमबर टू दिया हुआ है तो आपको एक भी फील करना ही रहेगा वालिफिकेशन डालेंगे इमेल आईडी है तो डाल सकते हैं नहीं है तो भी चलेगा सेव करेंगे उसके बाद सेकेंड स्टेप होगा मैनेज में जाकर के मैनेज एक्जाम्स मैनेज एक्जाम में स्टुटेंट का नाम सर्च करना है वजुल मात्रे, गो उसके बाद एड नूँ एक्जाम इसलिए करेंगे कि जो स्टुटेंट का नाम अपने एड किये वो किस कोस का एक्जाम देने वाला है यहां से कोस सेलेक्ट करेंगे एडमिशन डेट डालेंगे कि उसने एडमिशन कब लेया था फॉर्म नंबर डालेंगे जो रहेगा मेडियम आफ इस्टडी इंगलिस ही रहेगा क्योंकि आपको एक्जाम इंगलिस में ही देना है एक्जाम मन्त कौन से मन्त में एक्जाम दे रहा है स्टुटेंट मोड आफ ट्रेनिंग मिल्स अगर आप यहां पर A सेलेक्ट करते हो A for only online exam B for online exam and book both C for online exam only books फीज जो है 100 रुपीज पर एक्जाम रहेगा स्टुडेंट का डेटा एड़ करने के बाद आपको CIT एजुकेशन के अकाउंट में आपको फीज पे करना रहेगा फीज पे करने के बाद CIT एजुकेशन के तरफ से आपका exam अप्रूफ कर दिया जाएगा और आप अपने सेंटर में बैठे बैठे exam दे सकते हैं तो अभी मैं अप्रूफ करके नहीं दिखा सकती आप exam कैसे दे सकते हैं अपने क्लास में वो मैं करके दिखाऊंगे स्टार्ट exam में जाएंगे यहाँ पर जो भी नाम दिख रहा है मिन्स यह अप्रूफ है इसमें से कोई भी नाम लेकर के मैं दिखाऊंगे नेम सेलेट करेंगे जो अप्रूफ किया हुआ रहेगा और स्टार्ट करेंगे नमबर अफ कोस्टन्स 38 है टोटल मार्क हंडेड रहेगा पासिंग मार्क फिप्टी है आई अग्री करके आपको स्टार्ट एग्जाम करना है एग्जाम होने के बाद आपको सब्मिट करना है और आपको प्रूबिनल सर्टिफिकेट मिल जाएगा थैंक्यू आपको है अपको है बार